थ्यानिकक्ष यह ध्यानिकक्ष सबका सांजा ध्यानिकक्ष सत्युग की पहचान है यह मानबता का स्वभी पहचान है मानबता का स्वभी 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 मानबता का स्वभ कर दो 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 कर जासे के डिटार, वेद्लेगारी, है लीओ, ना αυτό, ना दाये जीव, ना दाली, जीव, ना दाली, जीव, जा दाली, शांक्रिचाक्रिदादा पर्मिधारी अरी ओम नमो नारायन निवस्टारी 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 संभाव संद्रिष्टी की बढ़ाई वह गुड़ाई करने के पीछे मुख्य उद्देश्य है अपने यथार्थ में बने रहने है तू आत्म ज्यान द्वारा मन वचन कर्म से आत्म भाव अनुसार हर प्राणी के प्रति परमात्म द्रिष्टी वह वृति अपना कर अपने आत्म बल का भरपूर प्रयोग करते हुए अब तक धारण किये हुए सुक्ष्म से सुक्ष्म दोशों का निवारण कर श्रेश्ट विद्वान कुणवान बल्वान धन्वान उद्धीमान वह ज्ञान वान बन सज्जन भाव का वर्त वर्ताव कर एक अच्छे इंसान की तरह जीवन जीने के योग्य बनना मैं जानता हूँ कि यही युक्ती ही मेरे हृदय में शांती रूपा शक्ती द्वारा मुझे सदा हर विक्रती वह अमंगल से रक्षित रखने का अचूख हत्यार है मैं अपने इसी उद्देश्य सिद्धी के लिए सरव्यापक भगवान से पल बुद्धी वसुमती प्रदान करने की प्रार्थना करता हूँ संभाव संदिश्टी के सवक की पढ़ाई का शुबाराम आठ एप्रल से हुआ है ना तो हम आगे चलते जाएं चलते जाएं उसका कोई विशेश लाब नहीं होता क्योंकि जो भी कारे सिद्ध करना होता है हर कदम विचार कर उठाने की अवश्यकता होती है तो हमें आज समझना है कि जितने भी कदम हम उठा चुके हैं वो हमारे विचार में उतर चुके हैं और हमें समझ आ चुके हैं या नहीं अगर समझ आ चुके हैं तो अमल में उनका वर्त वर्ताओ कहां तक है उसको समझना है क्या समझना है तो अपना अपना आत्मने विक्षिन कर लो कि क्या हकीकत में ही जो यहां बात होती है उसको आप दिल्चस्पी से लेते हो और आपको अपने भावसभाव में पूरा तो नहीं कुछ सुधार का एसास हो रहा है या नहीं हो रहा हो अपना अपना देखना है सुपने बोलो इतने देर नहीं लगाने चाहिए इसमें तो देरी का मतलब भी नहीं है क्यों है इसमें देरी नहीं होते क्योंकि यह तो दिन चर्या से ही समझा जाती है जिस परकार हमारी दिन चर्या व्यतीद होती है दिन चर्या को मतलब है अंद्रूनी वृति और दोनों वृतियों में अंद्रूनी वृति में हमारा ख्याल क्या करता है किदर रहता है क्यों कर रहता है और बैरूनी वृति में जो हमारी वानी है जो हमारा करम है उस त्वारा क्या होता है और उसका नतीजा क्या होता है और उस होने का कारण क्या होता है ये हमें अपनी विवेक बुद्धी द्वारा नित्य प्रती जानना बनता है जब तक हम विवेक बुद्धी जो है हमारी विशेश शक्ति उसका ठीक से इस्तुमाल नहीं करते और हर कदम पर उसका प्रियोग नहीं करते तब तक हमारा उनती का रास्ता बंद रहता है तो ये सावधानी लेनी हमारे लिए है क्या ये सावधानी ले पा रहे हैं हम सब सच बोलना है अपने अपसे और अगर जो सच परतीत हो रहा है अपना अपना सब को अगर वो सच कड़वा लग रहा है या उस सच को हम मानने को तैयार नहीं हो रहे अंदर से तो समझो कि हम अपने साथ दगा कर रहे हैं अपने आपको धोखा दे रहे हैं और दूश्रों को भी धोखा देना हमारा सोभाव है चल करना हमारा सोभाव है ऐसा करने से नुक्सान ही नुक्सान होता है ना तो वैसा वैसा जन खुद कर पाता है ना ही दूसरे कर पाते हैं तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप खुद भी जीवन में प्रगती पत पर अग्रस्र होने में कमजोर पा रहे हो अपने आपको और दूसरों के लिए भी बाधाव का कारण बन रहे हो कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है समझते जाओ बात को अगर ऐसा हो रहा है तो यह भूल भूल कर भी मत करना क्योंकि यह अनुचित है यह पाप है यह पाप है यह पाप है दोसरे को सचाई धरम के रास्ते पर जो अग्रसर हो उसको रोकना उसको डोकना उसमें बाधक बनना चाहे वो बाधा बातों द्वारा हो चाहे वो बाधा भाव द्वार द्वार द्वारा हो क्योंकि ये बादा जो होती है केवल लोग मोख करोध के कारण केवल नहीं होती होती है हम ये बादा चुपी साथ कर भी कर सकते हैं हम ये बादा चुपी साथ कर भी कर सकते हैं और यह वह बहुत बड़ी पड़ितार ना होती है इस तरह से खड़ा करना बाता को पड़ितार ना होती है और काम नहीं हो पाता तभी आज कुछ लेसन हम यहां से नहीं बोलने वाले समझाई ना बात हमारी तो कहीं आप सजन ऐसा कर तो नहीं रहे हम पहले कह चुके हैं कि हमें यहां सिर्फ पांच-दस सजन पिया वशक्ता है और एक बार नहीं कई बार कह चुके हैं पर मौका दे रहे हैं संबल जाओ संबल जाओ और खुद को संभाल लो दूसरों को संभालना की क्षमता नहीं है तो उनको गिराने का भी यतन करना ना जायस है ना जायस है ना तो अब आप सजनों ने जो हम कहने लगे हैं ध्यान से सुनना है पूरी तरह ध्यान से सुनना है आज कोई नहीं है अब जो हो चुका है उस पे कुछ बात है और आपको समझना है कि कहीं वो आप तो नहीं हो ये समझना है आपको और सचाईते आदम निरिक्षन करना है अब ध्यान से सुनना हमारे लिए आगे बढ़ने से पहले विचार करना बनता है बनता है ना विचार करना क्या बोला हमारे लिए आगे बढ़ने से पहले विचार करना बनता है कि क्या संभाव समझिष्टी की युक्ति अनुसार जो पढ़ाई चल रही है हमारे लिए आगे बढ़ने से पहले विचार करना बनता है कि क्या संभाव समझिष्टी की युक्ति अनुसार जो पढ़ाई चल रही है उसकी हमें समझ भी आ रही है या नहीं अगर हाँ तो क्या हम उस पढ़ाई को अमल में लाने में समर्द हो पा रहे हैं कौन कौन हो पा रहा तो बाक्यों को क्या है बाक्यों को आने की जरूरत क्या है फिर ठीक है बाक्यों कर्ष्ट मत क्या करो आने का या तो पढ़ाई को समझो और अमल में लाना शुरू कर दो क्या कहते हो लाओगे अगर हाँ तो कहां तक इसका नतीजा हमें अपने आप व्यक्तिगत रूप से लेना होगा इस तरह से अब अपना नतीजा लेना है क्या हम संभाव नजरों में कर सजन वरिते पकड़ पा रहे हैं क्या हम संभाव नजरों में कर सजन वरिते पकड़ पा रहे हैं क्या हम संभाव नजरों में कर पा रहे हैं यह आपको अभयास करना है यह आपको अभयास करना है जब भी हमारी तरफ देखो जब भी किसी की तरफ देखो उस वकद आतम नरीक्षन करते रहो कि वो आपको वैरी दुश्मन लग रहा है या आपके अंदर उसके जो विक्रित भाव सभाव हैं वो घर कर रहे हैं और परशान कर रहे हैं आपको और उसको बुरा इंसान कहने पर ख्याल में ही से ही बाहर से नहीं कह सकते मजबूर कर रहे हैं या उसके से मिलने के उपरांत मजबूर हो जाते हो उसके निंदा करने के लिए जा उस्तति करने के लिए ये आतम रिरिक्षन करना है क्या कहा है उन्हें? जब भी हम किसी को देखते हैं तो उसके प्रती हमारे बन में क्या विजारा आते हैं? क्या हम उसे निंदा करते हैं? आपने हमारी तरफ देखा अब हम आपको चाहे हमने आपको सताया हो कभी कुछ भी करा हो तो सामने आए तो आपको क्या भाव जो अंदर उठता है आपकी निच्रों में जो भाव आता है तो आप कैसे हमें लोगे? कैसे लोगे? यह देखना है कि उस वाकत सर्जनता खंड़त ना हो ठीक है? कर पाओ गए है? यह सब बहुत अच्छे से हो सकता है पर खेल है कुद्रत का तो आपको ध्यान रखना है क्या हम सज्जन भाव नजरों में कर सज्जन रिती पकड़ पा रहे हैं? क्या हम सज्जन भाव नजरों में कर पा रहे हैं? अगर हाँ तो क्या हम सज्जन भाव को प्रकृति में लाव सुभाव में इस जगत में यानि परिवार जनो और कुल समाज के साथ निया संगत वा निश्कामता से विचर पा रहे हैं। बोलो विचर पा रहे हैं। कैसे जब भी कोई भी सज्जन हमारे संपरट में आते हैं लिच से दिन चरह में हमारी बात चीत होती है तो हम अपने आपको अभियास करते हैं उसके उपर की सज्जन में बने होते हैं। और नहीं तो नहीं करते हैं किसी करते हैं। कामना भाव से तो नहीं विचरते हैं। अगर यही हम सीख जाएं तो सब कारत सिध्ध होने लग जाएं। क्योंकि हम अपना कह रहे हैं जो हमारे साथ विचरते हैं सयोग देते हैं वो कामना भाव से देते हैं। कामना भाव से सयोग देते हैं। जबके विधान है कि निशकाम भाव से सयोग दो परुपकार का काम करो। तो वो परुपकार कैसे माना जाएगा। अगर निशकाम भाव से हो तो फिर तो कमाल ना हो जाएगा। कामना पूर्ति ना हो तो सज्जन सोच में पढ़ जाते हैं। तो ऐसा था नहीं होता है। उनको दो पीछे। आपसे जो काम होता है आप उसका यश चाहते हो। यश चाहते हो उसको। अभी पोसिस करने अपने आपको बदरने की। नाम चाहते हो। कि आपका चर्चा हो। कि आप बहुत इच्छा काम करते हो। आप बहुत इच्छे हो गए हो। कि आपका नाम चाहते हो। कि आपका नाम भी हो। नहीं अभी तक चाहते है। अब भी तक चाहते है। अब भी जड़े भी आपको बदरने की कुशिस करते है। अरे अगर काम आप कर रहे हो। और हम तरीफ किसी और की करते है। तो उस समय क्या होगा आपको। बुरा नहीं लगता है। आप चर्चा तरह नहीं शुरू कर दोगे। काम तो मैं करता हूँ और देखो नाम उसका हो रहा है। यह होता बहुत है ना। गरा में भी होता है यह होता है ना। तो यह बूल बूल कर भी मत करना ह। इसके नतीजे बहुत भ्यांकर निकलते हैं। ठीक है। बैट जो। अगर हाँ तो क्या हम सज्जन भाव को प्रकृति में लाव इस जगत में यानि परिवार जनों और कुल समाज के साथ नियाय संगत वा निश्कामता से वेचर पा रहे हैं। बताओ। आप बताओ। नियाय क्या होता है पता है। नियाय एक नियाय होता है एक नियाय होता है। नियाय शबत का अर्थ पढ़ना। फिर विचार करना उसके उपर, निश्काम शवद का अर्थ पढ़ना सब, सब के लिए है, फिर अंदर विचार करना कि आप ऐसे ही विचर पा रहे हैं सब परिवार जनों के साथ, समाज के साथ, या कुछ हट के आपको परशान करता है, या आपका चलन ही वैसा बन गया है, अन्याए, जा कामना, हावी हो गई हो दमाग पर तो, ये विचार करना है सब को, ठीक है? अगर हाँ, अब आपको जब विचार करना है, अपना आत्म निरिक्शन करना है इसके बारे में, अगर हाँ निकलता है, तो मुकमल तो किसी का भी निकलेगा, ये तो हम कह रहे हैं। तो आपको देखना है किस हद तक, अभी आप किस हद तक ऐसा कर पा रहे हो निया संगत और निश्कामता से विचारना है। ठेक है, इसके प्रती सजाई से अपनी परक करनी है, कि अब तक हम कल्यूगी भावसवावव पर कितने प्रतिशत, सत्यूगी भावसवाव अपना चुके हैं। क्या कहा है हमने। क्या करना है सिर्फ सुनना नहीं, कान खोल के सुन लो, इसको करना है, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे। क्योंकि आगे बढ़ने का मतबल है कि कोई पात्र है, कोई सुपात्र है लेने वाला हो। अगर आगे बढ़ते हो तो समझाएगी कि सुपात्र है लेने वाला कुछ। तो जब काम ही काम ना किसे करना है तो सुपात्र कांसे होगा। इसके प्रती सचाई से अपनी परख करनी है कि अब तक हम कल यूगी भाव सुभाव पर कितने प्रती सत्यूगी भाव सुभाव अपना चुके हैं ठेक है ये पूछा जाना आगरिवारी इस क्रिया द्वारा इस क्रिया द्वारा ही हम जान सकते हैं कि सच मुझी संभाव संदिष्टी के पढ़ाई हमारे लिए लाबदायक साबत हो रही है या नहीं और हमें अपने अंदर इसके प्रती और अधिक इस पढ़ाई के प्रती कितने इसके प्रती और अधिक दिल्चस्पी पैदा कर अपनी सवभाविक उन्नती सुनस्चित करने ही तो यतन्शील बने रहना है आपको इससे लाब का एसास होगा तो आपको और दिल्चस्पी से ही सबग दिल्चस्पी पैदा करने होगी इस सबग नेया सबग है लो तो यह उसके लिए यतन्शील बने रहना होगा बतर रुकना नहीं है क्याने करना रुकता कौन है रुकना नहीं है पर आपको पता होना चाहिए रुकता कौन है जो रुकना नहीं है पर सही नतीजा नहीं दिखा सकता है कह तो सकता है कौन रुकता है कमजोर कौन होता है अरे रुकता वही है जो रोता है और जुखता है वह कमजोर होता है कुछ भी कह लो उसको वह सब कुछ होता है कमजोर भी होता है चोर भी होता है निंदक भी होता है सब कुछ होता है जुठा भी होता है जो भी रोता जुखता है उसमें ये सब नकारातमक भरपूर होती है उसके अंदर तो आप पताओ कि ना ही रोना है ना ही जुखना है तब जाके आप नहीं रोता तो जो रुकता रुकना था ना रुकना के साथ जुखना है ना जुखने का मतवरा रुकना अरे जहां जुखो गए तो रुक गई तो करोगे कुछ है कि नहीं चलते चलते कैसे तो कौन रोता है कौन जुखता है ख्याल क्या होता है इंसान क्या करता है ख्याल जुखता है इंसान क्या जुखता है इंसान क्या जुखता है तो अब हम देखते हैं कहमें और रोए हुए कितने दिन हुए आठ दिन में कौन कौन रोया इत्वार से लेकर अब तक बोलो सच बोलना है घबराओ नहीं हाथ नीचे हाथ नीचे और जुखा कौन कौन है जुखा कौन कौन है मैं बिमार हूँ, मैं यह हूँ, मैं यह हूँ, मैं यह हूँ, मेरा यह हूँ, मेरा यह हूँ, मेरा यह हूँ, नत्तुरामाया तब भी मेरा यह हूँ, सितारामाया तब भी मेरा यह हूँ, अब भगवान भी आये दर्शन देने तो उनको भी, भगवान जी मेरा यह हूँ, कैसे हो गया आप ही जिम्मेवार हो इसके चल हो गए अच्छा भई हम ही जिम्मेवार हैं हम अपने स्थान पर बैठते हैं जाओंगे नहीं तो हर वक्त जुकता रहना ख्याल का और ख्याल किसका जुखता है ख्याल किसका जुखता है क्यों कर जुखता है जो सज्जन अपने ख्याल को अतीद से स्वतंतर नहीं कर सकता अतीद जुखत गई अतीद ही होता है ना उसका ख्याल जुखता ही जुखता है वो जुखना हटे नहीं सकता चाह कुछ पे कर लो क्या का है आमने बॉलना क्योंकि वह सद्जन के अन देखी करता है जो जिसका ख्याल अतीद से जुड़ा रहता है वो सद्जन के अन देखी कर रहा है अग्यान सत्य क्या है सत्य वर्तमान है सत्य क्या है वर्तमान है तक कर सत्य वर्तमान अतीद से चुटना चुखने से आजादी और वर्तमान में जीपाना और वो भी अफुर होकर और वो भी अफुर होकर जब हम अफुर होकर वर्तमान में जीपाते हैं तो हमारा ववेश्य उजवल होता ही होता है कोई नहीं रोक सकता है तो हमारा पविश्य तो हमें समझना है जो अतीत है जो भूता है वो आधी व्याधी का रोग है तो अगर मेरा ख्याल जुड़ा रहता है तो उसका परभाव क्या कर रहा है रोग रस्त कर रहा है मेरे शरीर को मेरे मान सिक्स्तिती को रोग रस्त कर रहा है तो मैं रोगी मैं रोगी कैसे हर सकता हूँ मैं रोगी कैसे प्रसंता बांट सकता हूँ अज़ जब मैं प्रसंचित रह ही नहीं सकता तो मैं जीवन का आनंद कैसे ले सकता हूँ या किसी को आनंद लेते हुए कैसे देख सकता हूँ देख भी नहीं सकता हूँ ठीक कहा रहे हैं गल्ट कहा रहे हैं तू इस रोक का खरीददार कौन है और हम में से कोई ऐसा रोकी बने शोभा नहीं देता क्योंकि हमारे पास सत्वस्तु का कुदर्ती ग्रंत रूपी ओश्यदी सजन्षिर शेंशा अहनुवान जी की युक्तियां जो हैं वो ओश्यदी मजूद है हम उसके सेवन करें और उससे छुटबारा पाएं तो फिर जो हमारा वर्तमान बनता है तंदरुस्ति दिल और दिमाग की तंदरुस्ति जो बनती है उसका भरपूर परयोग करें जो सुक पांटें सुक में रहते हुए ठीक ने? सुक में रहते हुए हाँ क्या करें हम ने? आपने ही बनाया सेंजी के जो इंसान अपने अतीद में बना रहता है वो अपने दुख को अपने पास बना के रखता है बिठा के रखता है अधीद क्या होता है बिटो? हमारा जो पास्ट पास्ट में आपकी दादी थी दादा था जो भी था और पड़ दादा था जो भी था अब माँ है, बाप है वो जैसे भी है अब उन्होंने जो भी आपके साथ बच्पन में किया जो इतना उनके पास है उसमें से कुछ दिया जा नहीं दिया वह सब गुजर गया तो अब तो आप अपने खड़े हो अपने बल पुते पर आगे पाड़ना है तो अगर महां जुड़े लोगे तो क्या होगा मैं आगे नहीं पढ़ा होगा मैं अपने प्रगति नहीं कर पाऊगा वो चीज मुझे पकड़के रखेगी और बीमार करके रखेगी उससे मैं प्रफुलत नहीं हो पाऊगा ना मैं खुशी बाट पाऊगा तो ओंठ वाईं का वही बैठा रहेगा तो उस घूंटे को यृइं तो उस रसी को क्या करोगे दऊ़सी अर्य रसी ओंओ नजरी नहीं आती तो खोरो कैसे पकड़ोगे कहांसे उसको थो को विधियो ने जी नहीं आती रसी मिधा की मिधा की लगा तो माया की रशी नजरी ने आइगी ते पकड़ोंगे खोलोगे कैसे कैसे खोल लोगे कौन बताएगा यह बंदन अपने मन से ही बांदे है और मन से ही खोलने होंगे अरे कैसे खोल लोगे मन से कैसे बांद लोगे मन से कैसे खोल लोगे जब आप यह विवेक बुद्धि का इस्तमाली नहीं करोगे तो मन तो छोड़े गानि बांदे रखेगा वो क्यों खुलने देगा वो तो कहेगा मेरे अधिकार में आ गया उंठा मेरे अधिकार में कैसे करेगा हाँ कही यही ना कर ले ना और उंठा हो ही का मही रहा है हुल्टका हो जाए अरे मन कैसे खोल देगा उसको मन से मतीच से जुटेंगे अरे मन से तो लड़ाई करके खोलना पड़ेगा ना फट पिछे यह मेरा उंठा है और मैं इसको अजाद करके ले जा रहा हूं तेरा क्या मतलब है बांद के रखने का अपने गार में अरे माया की रस्षी से उसने बांदा तो कैसे हो सकता है आप पता हो कैसे करेगा यह दोनों हमारी वह ना सुपर टेक सुपर टेक होता है ना इंटेलिजेंशिया माया की रस्षी हमें पड़ भी कैसे खोर लोगा अपने ख्याल को स्वतांत्र करके यह कि जो माया वो ख्याल ही ओता है जो बहतक जाता है इदर उदर तो उसको तरनेशम पर पने ख्याल को स्वतांत्र कर लें प्यार कर लें तो जब ओंठ अगयान में था तो मन ने रसी बंदी माया किई तो तो बैठ टिया अब वो तो समझता है रसी बंदी बड़ी है उसको क्या पता क्या है अगयान है न उसको तो कुछ सत्य सपश्टी नहीं हो रहा है तो जब बढ़ भारी उसने का रहे उंठ रसी है याई मन बेवा कूपन आ रहे तेरेखो तू बैठ वेठे हुआ हे रहे नाया कि रसी हाथी नहीं कभी है इनी रसी तू कर एठे हूआ हुआ हुए उठ जैसे ही उ तो मन पिछे कहता हूं जा रहा है कहा रत गया वो करता है वस बस गया बुड के नहीं देखता हूं तो सीधा जाके बुद्धी की माननेता फिर करता है कहता है अकल आगे ने टकाने उसकी कि मुझे मन का कहना नहीं मानना बुद्धी का मानना उसकी अकल टकाने आगे तो आपको मन का कहना नहीं माननो मन शैतान है छोड़ेगा नहीं शैतान है नहीं ऐसा कभी आपके साथ मन ने शैतान ही करी है बताओ रोज करता है शैतान को शैद हो गए तो बड़े गए ना ठीक है बैठ दो कौन बना था उंट बताओ वहीं पेटगा सटके तो समझाई ना बात नहीं तो बैठे रहोगे वहीं क्योंकि वहाँ देखा तो आप भी बैठ जाओगे अगर हम सब इस से सहमत हैं तो हमें अपना समय समय पर आत्म ररिक्शन करना जारी रखना होगा करना देखना है आतीद को रोता है जुकता है जो रोता है जो जुकता है वह रोता है तो आप श Kirby sul bear के वो अगर रोता है और रोते हो तो के वह आप संभाव के पढ़्व में अटके पड़े हो, फेनो, अगर अब रोते हो या जुखते हो, दोना तरह से, अब जुखना ख्याल से भी होता है, तो कई दफ़ा इस से भी होता है, निंदाज इसको कहते हैं, पर हम कई दफ़ा हैरान होते हैं, इतना सुनते समझने के बाद, जब हम समझ आती है, कि ये सज्जन इंदा कर रहा है, समझ आती है, तो जब हम उस बात को भी लाप्रवाई से लेते हैं, कि उसका दिल ना दुखे कह दिया, कि ये तु क्या कर रहा है, भी जो कह रहा है, कर साबत, कोई दिल दुखता है उस वकद, थोड़ा सा होता है, मसूस होता है, कि इतनी पढ़ाई के बाद भी ये ऐसे कर रहा है, अच्छा ने लगता हूँ, सो मत करो ऐसा, अगर हम सब इस से सहमत हैं, तो हमें अपना समय समय पर आत्म इरिक्शन करना जारी रखना होगा, और इस कारे को और गहराई से करना होगा, गहराई और समझदारी दोनों से करना होगा, ताक के कोई सूक्ष्म से सूक्ष्म विकार भी निगा से ना बच पाए, और हमें अपने हिर्दे की पूरंता सफाई कर पाने में सफलता प्राप्त हो, याद रखो, हिर्दे स्वच्छ होते ही, सब कुछ ठीक हो जाएगा, क्या होगा? हिर्दे स्वच्छ होते ही, सब कुछ ठीक हो जाएगा, हिर्दे स्वच्छ होते ही, सब कुछ ठीक हो जाएगा, हाँ, स्वच्छता में किटानों कहां होते हैं, तो ठीक ही तो रहेगा जहां स्वच्छता हो वहां किटानों प्यादा हो यह नहीं सकता कोई रोक का किटानों प्यादा ही नहीं हो सकता तो हिर्जे स्वच्छ होते ही क्या होगा? सब ठीक होने वाला है तो सुजिन शिर्शेंशा जाड़ू लेकर सफाई कर रहा है न और एक करने दो और होने दो और बने रहो समर्पत भाव में जब सफाई हो रही है तो समर्पत भाव में बने रहो ये बात महत्व रखती है कि ठीक से कारे सिद्ध हो तो अगर उस वकत आपका मैं कहीं बोलती है बेज में या जागरत होती है तो विगर ना है इसलिए इस कारे सिद्धी है तू हिम्मत दिखानी है आत्म नरिक्षन के समय जो नकार आत्मकता दृष्टी गोचर हो उसकी धारना के कारनों को समझो कि वो नकारत मकता मैंने क्यों धारी कैसे धारी कारन को समझो और फिर आत्म नियंतरन द्वारा इस तरह तराशो कि हमारा अपना असलियत परकाशित निज्यस्तित्व यानि व्यक्तितव प्रगट हो उठे और अपनी चमक से यानि निर्मल जेवन च्रित्र द्वारा जगत को दंग करतो क्या कहा है हमने इस तरह से तराशो कि हमारा अपना असलियत परकाशित निज्यस्तित्व यानि व्यक्तितव प्रगट हो उठे और अपनी चमक से यानि निर्मल जीवन च्रित्र द्वारा जगत को दंग कर दो हम यहां यह भी स्पष्ट करना चाहते हैं ध्यान से सुनना हम यहां यह भी स्पष्ट करना चाहते हैं कि सब के साथ आपसी मेल जोल द्वारा जो भाव सभावों का अच्छा या बुरा रूप समक्ष आता है आपसी मेल जोल द्वारा जो भाव सभावों का अच्छा या बुरा रूप समक्ष आता है यहां से बाच्चीत के समय उसको द्रिश्टिगत रखते हुए पाए बुरे सभावों की सफाई करने के लिए उन सभी का ऐसास कराने का भी यतन होता है अगर आप में हमें कुछ नजर आया आप में नजर आया बात चित जरसे होती है आपस में आप में नजर आया तो उसको हम नजर अंदाज नहीं कर सकते क्योंकि हमें कमजोरी नजर आ गई और वो कमजूरी का अचास आपको निह हो रहा तो हम हैसास कराने का यतन करते हैं उसी बात को लेकर अब ये करना उजित है या अनुजित है? अचैन ही होता है इस संदर्म में हम ये भी जानते है इस संदर्ब में हम ये भी जानते हैं कि जिन जिन सजनों पर वह बात लगू होती होगी उन्हें खलता जरूर होगा माना वो बात आपसे है आपसे है और हमने कह दी तो आपको खलेगा जरूर पर उसको आपने पॉजिटिव उसमें लेना है ठीक है कि नहीं भी ये तो वाकी उसको विचार करने की बात है खलता जरूर होगा अगर ऐसा है अपने आपको समझाना होगा और शुक्र करना होगा कि जिसने ही ये कड़वा सच हमें कहने की जुरत की हम जुरत करते हैं वो कड़वा सच कहने की हम जुरत करते हैं यहां से जिसने भी वे कड़वा सच कहने की जुरत की वह हमारा दुश्मन नहीं अपित्तो सबसे अच्छा मित्र है तो जुसको भी ये लवे वो समझो के हम उसके सबसे अच्छे मित्र हैं ठीक है क्या माना होगे सबसे अच्छे मित्र हैं ठीक है तो हम कह दिया करें जो भी आता है अगर ऐसा है तो हमें अपने आपको समझाना होगा और शुक्र करना होगा कि जिसमें ये कड़वा सच हमें कहने की जुरत की वे हमारा दुश्मन नहीं अब तो सबसे अच्छा मित्र है क्योंकि वे चाता है कि हमारे बुरे भावसभाओं की जलक अब हम तक तो ठीक है अगर वो जलक इधर चली जाती है सब में तो क्या होगा हम तो छुपा गए लिए तो क्या होगा वो तो बरदाश्ट ने करने वाले के कर जाएंगे कई ने कई कटनाई पैदा होने वाली है तो बचाओ है क्योंकि वे चाता है कि हमारे बुरे भावशवाव की जलक दुनिया तक पहुंचने से पहले ही उन्हें निर्मलता परदान की जाए जो भी विकार थे उनको पहले ही निर्मलता परदान कर दो ताकि दुनिया तक आपकी निर्मलता पहुंचे और यश कानो अब यश से बचाने की बात है इस तरह जो भी कह रहा है इस तरह वह हमें एकता के सूतर में बांदे रख एकता के सूतर में बांदे रखता है ना भै ये मेरे से विच अटमा जाए ये मेरे साथ ही चलता रहे मन्शा ये होती है मन्शा क्या होती है कि आप सब साथ ही चलते रहो इस मन्शा से बात कही जाती है इस तरह वह हमें एकता के सूतर में बांदे रख अप यश से भी बचाए रखना चाता है यानि अंत तक साथ निभाना चाता है आखरी स्वास्तक यही तो होता है मित्तरता सजन भाव से निभाना अपने उपर ले लो क्या है यही तो होता है मित्तरता सजन भाव से निभाना और मिलकर आगे ही आगे बढ़ते जाना तो फिर आप कड़वा सच सुनकर रुकोगे नहीं, अगर इस भाव से लेते हो बात को, तो जो भी कड़वा सच कहा जाएगा, आप रुकोगे नहीं, मिलकर आगे ही आगे, गदम बढ़ाते रहोगे, तो अगर इसको वैसे लिया तो रुक जाओगे, ऐसे ही होगा ना? तो अब पूरी अवाज में हमें बताना, क्या आप ऐसा ही चाहते हो? हां जी क्या आप ऐसा ही चाहते हो? हां जी तो फिर आगे ही आगे बढ़ना है ना? अगर ऐसा चाहते हैं तो मन्जूर है ऐसी के बाद है अगर हाँ तो हमारी बात सकारात्मक्ता से लिया करो अगर हाँ तो हमारी बात सकारात्मक्ता से लिया करो जी तब ही हम सत्वस्तु के कुदर्ति ग्रंथ में वर्नित अगर आप सकारात्मक्ता से लेना शुरू करते हो तो तबी हम सत्वस्तु के कुदर्ती ग्रंथ में वर्नित सज्जन श्रीशेंशा हनुआन जी की युक्तियों के अनुसार सभी के भाव सभामों को तराशने का कारे दिल से वा सफलता पूरू कर पाएंगे अब बात समझाईएं क्या कर पाएंगे अगर आप हमारी बात सकारात्मक्ता से लेते हो तो तबी ही हम सत्वस्तु के कुदर्ती ग्रंथ में वर्नित सज्जन श्रीशेंशा हनुआन जी की युक्तियों के अनुसार सभी के भाव सुभावों को तराशने का कारे दिल से वा सफलता पूरू कर पाएंगे तो आप सायोग देने को तियारो सारे बढ़ और तियारो सायोग देने को यह ठीक है रहें सारे तियार हैं सारे तियार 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 आगे आरा है धान से सुननों कौन सा काम शुरू करना तराशने को हैं क्योंकि आपका जीमन हीरा है ना हीरा हीरे को तराशना पड़ता है तब ही वह चमक दिखाता है नहीं तो ऐसी लगता है तराशने के समें अच्छी हांसे सुنना ओूर दिल में याद रखना द्माग में भी रखना तराशने के समय सुन रहे है थारे कुछ चोटे ऐसी लगेंगी क्या बना हम ने तराशने के समय कुछ चोटे ऐस्य लगेंगी जो पीड़ा देने वाली होंगी तराशने के समय जो पीड़ा देने वाली होंगी पर हमें उस समय क्या करना है समर्पत भाव में बने रहना है समर्पत भाव तो पीड़ा कहा है पर पीड़ा रहेगी पर जो कुछ हो रहा है ठीक हो रहा है इसी में ही हम अपनी बलाई समझें और हंस्ते हंस्ते उसे सहन करने का सहस दिखाएं उस पीड़ा को हंस्ते हंस्ते सहन करने का सहस दिखाना है कौन दखाप आएगाई तो अचयों एसे तोड़ा हम थपन मारते जाएं तो सास आए किसी में इसको सदो नो रियक्शन क्युक्क हीरा तराशा जाता है न बोग धार से धार भी ध्यान दखना पड़ता है तो अगर ध्यान धार से ध्यान अट गया तो तूट करते हैं टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं तो वो अमोलक की रहा हुआ वो खेर पर पूरी बात समझाएंगे अगर आम ऐसे त्यार हो तो इसी में ही हम अपनी भलाई समझें और अंस्ते अंस्ते उसे सेन करने का साहस दिखाएं तबी हम नकारात्मक्ता भावसभावों की नकारात्मक्त जो भी भावसभावाव की ती वर्ता से छुटकारा पासकेंगे जो हमारी भुद्धी को भ्रमित कर देते हैं हमें यक्तम क्रोध चड़ा देते हैं क्या कहने वाला क्या कह रहा है समझने ही नहीं देते और हम कुछ का कुछ बोलते जाते हैं कुछ का कुछ करते जाते हैं खुद को मैं नहीं पता है उस ती वर्ता से छुटकारा पासकेंगे और हमारा मन संतोश वा धैरे युक्त सदा रह पाएगा ठीक है? याद रखो इस क्रिया के दोरान हमारे लिए मन में कोई भी ऐसा पुर्णा उठाना वर्जित है कोई भी ऐसा पुर्णा उठाना वर्जित है जिस से क्या हमने कहा कोई भी ऐसा पुर्णा उठाना वर्जित है जिससे तराशने वाले की प्रसंद चितता वाकारे सिद्धी हे तू एकागरता भंग हूँ अब अब अपने कारीगार बुलाया लोग ये ठीक कर दे हमारा विकार सारे उतार दे जितने चड़ गए हो निकाल दे मन में से तो हम चमक उठें अब आपने बुलाया फिर जरा से उसने किया ऐसे क्यों कर रहा है फुरना हो गया ये तो पीड़ा हो रही है ऐसे क्यों हो रहा है ऐसे थोड़ा ठीक करना होता है अब हीरा को तराशना कैसे है तो यह हर एक के बसका तो काम नहीं होता तो यह तो सजिन श्री शेंशाह अनुवान जी की युक्ति अमसारी हो सकता है ना तो याद रखो इस किर्या के दौरान हमारे लिए एमान में कोई भी ऐसा फुर्णा उठाना वर्जित है लफज वर्जित मना नियम के वरुद्ध जिस से तराशने वाले की परसंचितता वा कारेशिध्य है तू एकागरता फांधो कुछ ऐसा नहीं करना कि वो सोच में चला गए तो जो धार वाला होता ना ओएसे-ऐसे हिल सकता है चंचल हो जाएगा ना हिल एकागरता फांधो गई तो क्या होता है तो क्या होता है गल्ट गल्ट होता है तो नुक्सान वर्जित वाला कनौन तोड़ने से नुक्सान खुद कोई है तो कारिगर का क्या है वो तो कह गए नहीं कराता ना करा और सही ध्यान से सुनो कि जब हम आत्मी ग्यान के परवा के दौरान किसी को ये भी अपनी बात कर रहे हैं ध्यान से सुनो कि जब हम आत्मी ग्यान के परवा के दौरान अब यह से सब को देख रहे हैं किसी को उदास या सोच में डूबा हुआ ऐसे देखते हैं ना उदास या सोच में डूबा हुआ या फुर्णों में गलतान देखते हैं यहां बैठा हुआ भी यह फुर्णे में बैठा होते हो तो हम भी उससे परभावित होते हैं आप बहुत बड़ा नुक्सान करते हो ऐसे करके जो भी यहां फुर्णों में बैठता है वो बहुत नुकसान करता है तो ये अनुचित बात है क्योंकि उस समय हमारे मन में सवाल उठता है क्यों परभावित होते हैं क्योंकि उस में हमारे मन में सवाल उठता है कि आत्मिक्यान को बढ़ते सुनते समझते हुए भी ये सजन कि रोने चुकने की सभाव में क्यों अटका हुआ है कौन से स्वाल उठता है क्यों अटका हुआ है ये वे इस वोकत फर अटकते हैं ना बनता के ने पर विजार तो करना होता है न अब जब ऐसे होता है तो इसके उत्तर में हमें एक ही कारण समझ में आता है जो हमारा अटकता है तो अटकने के बाद उसको कारण भी तो देखना है कि रो जुक तो हो रहा है अटक क्यों आपको क्या है रोने दो उसको जुकने दो नहीं बाद आता तो तो हम क्यों अटकते हैं इसके उत्तर में हमें एक ही कारण समझ में आता है और हम सब इससे सहमत होंगे कि वह जो रोने जुकने वाला है जो कारण बता रहे हैं सहमत होंगे कि वह कारण एक मातर कारण हो सकता है हमारी विक्तिगत मैं मैं रहता हूँ मेरे साथ ऐसे क्यों हुआ उसके साथ ऐसे क्यों हुआ मैं रहता हूँ मेरे साथ मुझे यह क्यों नहीं मिला मेरा यह क्यों खो गया मेरा यह सब कहां गया उसके पास यह यह है मेरे पास क्यों नहीं है मैं मैं बात समझाई है एक वात रकार नहो सकता है हमारी विक्तिगत मैं या फिर या फिर भी बता दें मैं समझा गया क्या मैं मैं क्या समझा गया यह बड़ ध्यान से सुनते है यह हिम्मत वाली मान लेती है बात को होता है तो होता है सेंटिय हमें यह समझा आए कि हम यहाँ पर आपकर आत्मी ज्यान की पढ़ाई सुनते हैं समझते हैं फिर भी हम जो है अपने कल्यों की सोभावों में फसे हुए इसका एकमात कारण है हमारी मैं यानिकि हम दूसरों से कंपारिबन करके कि उसके पास ये हैं मेरे पास क्यों नहीं है मेरे पास ऐसी चीज नहीं है और वो मेरे से बेटर क्यों है जो इन चीजों में हम फसे रहते हैं तो मैं अपणी को गोरे के हुआ हम काले के हुआ है देख कैसे हास रही है नहीं कोई बाद नहीं कोई बाद नहीं को आले हैं तो फिर भी ठीक है अब समझ लो इस बात को और या भी बताना लगें या फिर या तो मैं या फिर दिल दमाग की या फिर दिल दमाग की बहुतिक सुख दुख में लिपती बतलब वही है बहुतिक सुख दुख में लिपती कारण है रोने जुखने के पीछे क्या कारण है बहुतिक सुख दुख में लिपती बहुतिक सुख दुख में लिपती यही चत प्रदिशत आप के लोने जुखने का कारण है यही है ना यही लिपती ही तो हमारे मान में असंतोश वा अधीरता पनपने का हेत्व होती हैं अब तभी हमारे मन में असंतोश है दोसरे के पास भी देख के मिल जाए यह भी मिल जाए वा अधीरता है हम अधीर है धीरज है ही नहीं, धर्य है ही नहीं पनपने का हित्व होता है जिस से अब बड़ा खतर नाक है यह अपने साथ मत होने देना हो ये लिपती ही तुम हमारे मन में असंतोश वा अधीरता पनपने का हेत्व होती है जिससे हमारा नाडी तंत्र हर समय तनाव युक्त बना रहता है होता है किसी किसा है तो सेजन शेयन शेयन शाह हनमान जी के पास तो युक्त है नाडी पर रखने की पता है ना तनाव युक्त बना रहता है और नुक्षान क्या होता है उससे और हम निज पर निज पर शाशन करने के काबिल नहीं रहते तो कौन शाशन करता है माई हम निज़ पर शाशन करने के काबल नहीं रहते राजा के क्या हुआ राजा अकल मारी ले तभी तो बुद्धी मनु राज में जा गिरती है और मन मत ही हमारे दिल और दिमाग पर हावी हो जाती है इस नकारात्मक अवस्था को प्राप्त इन्सान अपने पास सब कुछ होते हुए भी जब औरों पर नजर रखने के सभाव में फंस बैटता है सब कुछ होते हुए औरों पर नजर रखता है अपना नहीं देखता कितना कुछ है औरों पर नज़र रखने के सभाव में फंस बैटता है तो वे ना तो सब कुछ प्राप्त कर पाता है और इसी हताशा में ना ही जो कुछ उसके पास होता है उसका पूरा लाप उठा पाता है उसका भी ने इस्तमाल कर पाता है क्योंकर नजर तो अधर है तो अपनी दबस तो नजर ही नहीं आ रही इतना कुछ है मेरे पास जानों की क्या हमारे साथ ऐसा तो नहीं हो रहा जानने के कोशिश करो हो रहा है अगर हो रहा है अगर हो रहा है जानक प्रिस्तिती से उबार लो जी और जानों की असलियत में हम एक अनमोल ही रहा है और जानों की असलियत में हम एक अनमोल ही रहा है और तराशने के समें हमें समर्पित भाब में बने रहना है ठीक है अब आप कैसे एक अनमोल ही रहा हो सारे सारे कैसे अनमोल ही रहा हो आप यह जानना चाहते हो यह हम अगली बार बता देंगे अब यह करके आना सारा फिर अब कैसे ही रहा हो और वो आप की आत्मा में परमात्मा रूपी हीरा कैसे खोजना होता है उसके बारे में शास्तर क्या कहता है अगर यह कर लोगे समर्पत भाब में आ जाओगे तो हमारी वो बात जो शास्तर रिदिता है वो समझ पाओगे ठेक है? ठेक है ना? तो आप भी शास्तर में से पढ़ सकते हो क्योंकि यहां से भी बताया जाएगा और आप भी पढ़ सकते हो पर इतना जो सुना है किसी को अच्छा लगा हो बुरा लगा हो जो भी है हम उसके लिए फिर कह रहे हैं कुछ क्योंकि मित्तर मित्तर है ना? तो मित्तर भाव से ही जो है फिर निर्भाय हो के करना पड़ता है मित्तर आए उन मित्तरों के पास अपने अर्शी मित्तर से मित्तर ता करान लई मित्तर आए उन मित्तरों के पास अपने अर्शी मित्तर से मित्तर ताई करान लई जन्मों से जो भटक रहे मित्तर उन मित्तरों की सुर्तों को शवद से मिलान लई ए मित्तर ओ मित्तर नहीं जड़े रह विच छड़ जाँ देने चल दे चल दे अगर कोई मित्तर रुक वी जावे उन गोदी विच चुक के मंजल दे पहुंचाओं देने कठे चले सी कठे ही चलाँगे कठे ही मंजल दे पहुंचाँगे अपना घर है अपना घर है परमधाम जित्थे सारे पहुंच के पावांगे विश्राम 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 यह अच्छा बोलते हैं नहीं अपने अर्शी मित्र से मित्र ताई करा लिलेई अपने अर्शी मित्र से मित्र ताई करा लिलेई जन्मूसी जो बटके रही मित्रे उन्मूसी जो बटके रही मित्रे उन्मित्रों की सुरतों को शवद से निरा निलेई ए मित्र ओ मित्र नहीं जिड़ी राह विच्छड जान्द लेई पता कैसे लगेगा काउंसा मित्र नहीं जिड़ी राह विच्छड जान्द लेई चली दी चली दी अगरी कोई मित्रे रुके भी जान्द लेई उन्मूसी जिड़ी चुकते मन्जिल ते पौंचान्द कठे चली सी कठे ही चलागे कठे ही मन्जिल ते पौंचान्द ए घबरान दी कोई कल नहीं अपना घर हाँ अपना घर हाँ अपना घर अपना घर है परमिधा अपना घर हाँ अपना घर हाँ अपना घर अपना घर है अपना घर हाँ अपना घर हाँ विश्राम घर हाँ जिती पहुंच जिती सारे आवां के विश्रा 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 जाता हुष्रा विश्रा विश्रा वो जिती से। अधर लेको आल को न यह थापत करना होगा कि आप भी रहो पर तभी समझाएगी आपको यह कर क्या होगे तो यह ना करने की ऐसा भूल मत करना और ऐसे परसंड बैठे हो ना यहां पर कि आज तो मुझे मेरी कीमत कीमत पता लगेगी अमोलक ही रहो तो कीमत कहा से होगी आ गई ने कामना कहती है वह बर्णियन्ह परिंग अबला उंट पर्णियन और्णियन्ह लिए इस खास वह गल इस अढ़बधा गल गल झाल झाल झाल